हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है मल्टीप्लाई। हमें टू डिजिट से टू डिजिट से मल्टीप्लाई करना है। देखो टू सेवन को मल्टीप्लाई करना मुझे वन एट से, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एट की टेबल कहाँ तक बोलेंगे, सेवन तक बोलेंगे। सबसे पहले मुझे एट की टेबल सेवन तक बोलनी है, फिर इसी एट की टेबल कहाँ तक बोलनी है, टू टाइम बोलनी है। तो सबसे पहले देखिए, जब हम एट की टेबल कहाँ तक बोलेंगे, सेवन टाइम बोलेंगे। तो एट सेवन जो हमारा, अगर आप बोलोगे तो कितना होता है, फिफ्टी सिक्स होता है। तो यहाँ पे पूरा फिफ्टी सिक्स नहीं लिखेंगे, यहाँ पे सिर्फ क्या लिखेंगे, सिक्स लिखेंगे। तो ये हमारे यहाँ सिक्स आ गया और ये जो फाइव बचे ये हम कहते हैं कैरी। अब इस एट की टेबल मुझे कहाँ तक बोलनी है, टू टाइम बोलनी। तो एट इंटू टू कितना होता है, एट टू जो कितना होता है, सिक्सटीन। इसमें ये फाइव हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। अब सिक्सटीन और फाइव हमारा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन। अब हमारे पास कोई आगे डिजिट है नहीं, तो यहाँ पे पूरा पूरा ट्वेंटी वन लिख देंगे। ओके, पहले वाले के नीचे हम क्रॉस करते हैं। जैसे हमने एट की टेबल कहाँ तक बोली, सेवन तक बोली, फिर एट की टेबल टू तक बोली, ऐसे मुझे एट की वन की टेबल कहाँ तक बोली, सेवन तक। वन की टेबल सेवन तक बोलेंगे, वन सेवन जा सेवन, वन टू जा टू। अब इसको हम कर देते हैं एडिशन। देखो सिक्स का six, seven one eight, two और टू कितना हो जाता हमारा, फोर हो जाता। तो ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। ऐसे देखो यहाँ मुझे सिक्स की टेबल कहाँ तक बोलनी, एट तक बोलनी। तो भाई तो हमने सिक्स की टेबल कहाँ तक बोल दी, एट तक बोलनी है। तो सिक्स एट जा कितना होता है, फोर्टी एट। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सिर्फ एट लिखेंगे और ये जो फोर है ये हम कैरी लिख देते हैं। ओके, अब इस सिक्स की टेबल मुझे फाइव टाइम बोलनी है, तो सिक्स इंटू फाइव कितना होता है, सिक्स फाइव जा थर्टी। भाई ये फोर थी ना जो कैरी कह रहे थे हम, इसको यहाँ प्लस कर लेते हैं, तो ये हो जाता हमारा थर्टी फोर। अब यहाँ पे पूरा थर्टी फोर क्यों लिखेंगे, क्योंकि आगे कोई भी डिजिट नहीं है। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, थर्टी फोर लिख देंगे। यहाँ क्रॉस टू की टेबल एट तक, भाई टू एट जा कितना होता है, सिक्सटीन। सिक्सटीन का यहाँ पे कितना लिखेंगे, सिक्स, कैरी वन। ओके, टू की टेबल आप फाइव तक बोलनी है, तो टू इंटू फाइव कितना होता है, टेन होता है। एक कैरी है, इसको जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा यहाँ पे, इलेवन हो जाएगा। ओके, एट का एट, सिक्स और फोर कितना होता है, टेन, कैरी इसकी यहाँ चली जाएगी, थ्री वन फोर वन ये है फाइव। ओके, ये वन का वन, तो ये हमारा आंसर हो गया। ऐसे मुझे टू की टेबल नाइन तक बोलनी, भाई टू टू की टेबल कहाँ तक बोलनी, नाइन तक बोलनी, कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। ओके, एटीन का यहाँ एट लिखेंगे, कैरी कितनी बची, वन।
टू की table six time, two into six कितना होता है? ट्वेल्व। ये वन कैरी थी, इसको जोड़ दो, कितना हो जाएगा? थर्टीन। यहाँ पे हम पूरा क्यों लिख रहे हैं कि आगे हमारे को हम कैरी कहाँ डालेंगे, आगे कोई भी डिजिट नहीं है जिसको हम टेबल बोले और कैरी वहाँ जोड़े, तो यहाँ पे पूरा पूरा नंबर लिख लेते हैं। ओके, यहाँ अब थ्री की टेबल नाइन तक, थ्री नाइन जा कितना होता? ट्वेंटी सेवन, ये सेवन यहाँ चला जाएगा, कैरी कितनी बची? टू। थ्री की टेबल सिक्स तक, तो थ्री इंटू सिक्स कितना होता? एटीन, इस टू को प्लस कर लेंगे, यहाँ पे कितना हो जाएगा? एटीन और टू ट्वेंटी, एट का एट, सेवन और three ten, carry one, one one कितना हो जाएगा? टू, ये टू तो ही, ये हमारा आंसर हो गया। ओके, ऐसे देखो नाइन की टेबल फोर तक, नाइन फोर जा कितना होता है? नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, कैरी हमारी थ्री हो जाएगी। नाइन की टेबल सेवन तक, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री में अगर हम थ्री प्लस करेंगे कितना हो जाएगा? सिक्सटी सिक्स, तो यहाँ पे हो गया सिक्सटी सिक्स, पहले के नीचे क्रॉस। थ्री की टेबल फोर तक, थ्री फोर जा ट्वेल्व, कैरी वन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और वन कितना हो जाएगा? ट्वेंटी टू हो जाएगा। ये सिक्स का सिक्स, सिक्स और टू एट, सिक्स और टू एट, ये टू का टू। तो ये ढंग से हम क्या कर सकते हैं? मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। ओके।